नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवीन और स्वागत है आप सभी के आपके अपने ही परिवार Ravin ki Pathshala पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम शुरुआत कर रहे हैं ssc mts के लिए जो प्रीवियस पेपर का हम सेट चला रहे हैं मैथ्स का, उसका यह सेट थ्री है जो आपके एग्जाम दो आठ दो हज़ार उन्नीस में तृतीय पाली में पूछा गया है। इसे मैं आपको 25 प्रश्न कराऊंगा, लेकिन आने वाला जो एग्जाम आप देंगे उसमें मात्र 20 प्रश्न पूछे जाएंगे मैथ्स से। तो मैं पांच प्रश्न को छोड़ के नहीं चलूंगा, क्योंकि <clears throat> पांच प्रश्न को छोड़ दूंगा तो आपका प्रैक्टिस कुछ कम रहेगा। आपको मैक्सिमम प्रैक्टिस करना है ताकि आप 20 में 20 लाएं। तो ज़्यादा टाइम नहीं गवाते हुए चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। <clears throat> बीच बीच में कोई जरूरी सूचना होगा तो मैं आपको दे दूंगा, बाकी के लिए आपको नंबर नीचे दिख ही रहा है, कॉल कर सकते हैं। मैं पहला प्रश्न दिया गया है प्रॉफिट एंड लॉस। क्या लिखा गया है, एक वस्तु को दो हज़ार सत्तर रुपये में पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा गया और यदि वस्तु को अठारह सौ नब्बे में बेचा जाता तो कितना लाभ या कितना हानि होता। सो जी प्रश्न, जब इस प्रकार के प्रश्न आए आपको आपके सामने तो करना क्या है, बोला गया कि अठारह सौ नब्बे में बेचा जाता तो क्या होता। तो पहले तो आपको इसका सी आई सॉरी सी पी यानी कि कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए। तो कॉस्ट प्राइस क्या निकालते हैं, बहुत आसान से निकाल सकते हैं। दो हज़ार सत्तर में जब बेचा गया है तो वह कब बेचा गया है, जब पंद्रह परसेंट का लाभ हुआ है तब। लेकिन हमें कॉस्ट प्राइस चाहिए तो लिखने का स्टाइल आपको ये होना चाहिए कि दो हज़ार सत्तर में यदि हम बेच रहे हैं तो लाभ जो हो रहा है, जो हो रहा है, जो घटना घट जाएगा उसको नीचे रखना है। तो पंद्रह परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी कि एक सौ में पंद्रह ऐड कर देंगे, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो खुद ही रहता है। तो पंद्रह परसेंट का लाभ होगा तो एक सौ पंद्रह में बेचा गया। और आपको चाहिए कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस हम सौ मान के चलते हैं। तो हम सौ मान के चलते हैं, इसलिए करते हैं मल्टीप्लाई सौ से। मानने का आप कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर कुछ ही मानेंगे तो एक सौ पंद्रह आप नहीं लिख पाएंगे। एक सौ कॉस्ट प्राइस को मान के चलिए तो पंद्रह परसेंट का लाभ होगा। एक सौ पंद्रह में बेचेंगे इसलिए एक सौ पंद्रह से डिवाइड, और सीपी निकालना है तो सौ से मल्टीप्लाई। यहाँ से आप कर लेंगे पाँच के पहाड़ा में काट लेंगे बीस और पाँच के पहाड़ा में काट लेंगे तेईस, और इसको काटेंगे तो तेईस नमा यानी कि नब्बे कटेगा। तो यहाँ से जो आपको सीपी आ जाएगा वह नब्बे गुने बीस यानी कि अट्ठारह सौ सीपी आ गया। मतलब इसका कॉस्ट प्राइस जो था वह अट्ठारह सौ रुपया है। लेकिन बोला गया है यहाँ पे कि जो विक्रय मूल्य है अब अट्ठारह सौ नब्बे है, यानी कि सेलिंग प्राइस आपका अट्ठारह सौ नब्बे है। तो कितना का लाभ या हानि होगा सो बताना है। सोचिए कि अट्ठारह सौ में खरीद के यदि आप अट्ठारह सौ नब्बे में बेचेंगे तो नब्बे रुपया का आपको लाभ होगा, और नब्बे का लाभ होगा किस पर, तो अट्ठारह सौ पे होगा। तो जिस पे होगा उसको नीचे रखते हैं, और आपको निकालना है परसेंटेज में, तो सौ से करना पड़ता है गुना, डबल जीरो से ऐसे काटेंगे और अट्ठारह के पारा में पाँच, यानी कि आप फाइनली बोल सकते हैं पाँच परसेंट लाभ, क्योंकि यहाँ पे लाभ हुआ है। तो किस ऑप्शन में ये बात आपको दिख रहा है, तो ऑप्शन चार में, यानी कि ऑप्शन चार आपका करेक्ट है।
उम्मीद है बात क्लियर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, उनको लिखा गया है वह सबसे छोटी संख्या आपको बताना है जिसमें पांच अगर बढ़ा दे तो बारह अठारह तीस से विभाजित तो होना चाहिए। तो सबसे छोटी संख्या जब निकालने की बात किया जाती है तो आपको क्या करना होता है, एलसीएम निकालना होता है ना। तो बारह अठारह तीस का आप एलसीएम निकालेंगे। तो बारह अठारह तीस का यदि आप एलसीएम निकालेंगे तो इसका एलसीएम जो मेथड से आप निकालें तो इसका जो एलसीएम निकल के आपको आएगा वो एक सौ अस्सी आएगा। मतलब कि मिनिमम एक सौ अस्सी एक ऐसा संख्या है जिसमें बारह अठारह और तीस से भाग लग जाएगा। लेकिन आपको बोला गया कि पांच बढ़ाने के बाद आना चाहिए ये संख्या। इसका मतलब है कि इसमें से हम पांच माइनस कर देंगे तो एक सौ पचहत्तर आ जाएगा, तभी जाके इसमें पांच ऐड करेंगे तो एक सौ अस्सी आएगा। यानी कि फाइनली जो आपका आंसर आया वो आंसर एक आया, बन जाएगा। सो इजी प्रश्न पूछा गया था। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा सिंप्लीफिकेशन का। इसको भी आप चाहे तो बना सकते हैं, लेकिन अब फिर भी बना देते हैं, ठीक ना। इसमें क्या है कि इसको मान बताना है कि इसका मान कितना होगा। कैसे निकालेंगे देखिए, जब का लिखा गया हो तो सबसे पहले का का क्रिया करते हैं, और का का क्रिया करने का ये मतलब नहीं बनता है कि का का मतलब आप गुना दे के उसको छोड़ देंगे। का का मतलब गुना दे के उसको आप हल करके एक आंसर लाएंगे। यानी कि यहाँ पे का लिखा गया है तो का के बदला गुना कीजिए और लगे ले इसका आंसर निकालिए। तो तीन के पहाड़ा में तीन तिहाई नौ, दो के पहाड़ा में दो दूना चार, फाइनली यह थ्री बाई टू आया। अब यहाँ पे वन बाई टू है तो मल्टीप्लाई करेंगे डिवाइड के जगह पे, और पांच बटा चार है तो उसको पलट देंगे चार बटे पांच। अब कटने वाला आपको लग रहा है तो ऊपर में काट लेंगे, काटेंगे दो के पहाड़ा में दो दूना चार, तो आपको यहाँ पे दिखा कि थ्री बाई टू में ऐड कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं दो बटे पांच। आप ऐड करके डायरेक्ट भी इसको लिख सकते हैं। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके जोड़ेंगे तो ऐसा हम लिख कर बताते हैं ताकि आपको ज़्यादा क्लियरली समझ में आए। यहाँ पे थ्री बाई टू में आपको ऐड करना है टू बाई फाइव डिवाइड। अब इसमें देखिए, इसमें क्या करना होता है कि जो ब्रैकेट में रहता है पहले उसका क्रिया किया जाएगा। तो तीन एक कम तीन और एक चार बटा तीन, मतलब फाइनली जो आपको आया यह चार बटा तीन दिया। और यहां से आप यदि देखेंगे तो यह चार से चार कैंसिल होके यह एक बटा तीन बचा, और यहाँ करेंगे तो तीन एक कम तीन, अब में से एक गया दो बटा तीन, मतलब नीचे जो आपको मिला वह मिला दो बटा तीन माइनस, अच्छा माइनस नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे बीच में प्लस दिया गया, तो आप प्लस देंगे प्लस एक बटा तीन। अब इसको आप हल कर लेंगे। अब हल करने के लिए आपको छोटा मोटा कांड है तो एलसीएम लेने का जरूरत नहीं है। आपको करना क्या होता है कि पांच को दो से मल्टीप्लाई कीजिए क्रॉस, और दो को दो से, और आपस में ऐड कर दीजिए। पांच ते पंद्रह, दो दूना चार, पंद्रह और चार को ऐड करेंगे उन्नीस, उन्नीस और बटा में करते हैं दोनों का मल्टीप्लाई दो पचे दस, ठीक है। डिवाइड करेंगे तीन दूना छः और तीन एक कम तीन, तीन दूना छह और तीन एकम तीन आप कर सकते हैं, नहीं तो तीन और तीन का एलसीएम कितना होता है, तीन होता है, ये भी कर सकते हैं। और दो प्लस एक हो जाएगा तीन, मतलब फाइनली यह कट के एक आएगा। और उन्नीस बटा दस में जब आप एक से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, सोचिए, कुछ नहीं, बस वही होगा जो होना चाहिए था, यानी कि उन्नीस बटा दस का उन्नीस बटा दस ही रह जाएगा। तो किसी भी तरीका से हल करेंगे तो इतना ही आंसर आएगा। उम्मीद है बात समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और ये मत कहे कि सर ये आप एक ही प्रश्न में इतना टाइम क्यों लगा रहे हैं। देखिए प्रश्न करना ही आपका कला नहीं है और मेरा कला प्रश्न कराना ही नहीं है। प्रश्न और आंसर तो कोई भी लोग करा सकते हैं, किताब में भी रहता है। मेन मुद्दा है आपको समझ में आना। जब आपको समझ में आ जाएंगे आप और भी अधिक क्वेश्चन को हल कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न ये आपके सामने क्या लिखा गया है, और ये प्रश्न जो है ना, ये जो प्रश्न आपको है यह चार से छह तक के लिए प्रश्न है। ये जो निर्देश आपको दिया गया दिख रहा होगा, निर्देश चार से छह तक के प्रश्न के लिए है। नीचे दिए गए दंड आरेख एक विषय में दस छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों एक सौ में से को दर्शाता है। पहला प्रश्न जो आपका इसमें बनता है चार नंबर प्रश्न, सभी छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का औसत क्या है, मतलब जितने भी छात्र हैं उन सभी का औसत क्या है। तो ये जो S one, S two, S three, S four, S five, S six है, ये सभी छात्र का आपको औसत निकालना है। और इधर जो लाइनिंग दिया गया है इसका मतलब है कि यहाँ से ये पचहत्तर है, ये इस लाइन पे आएगा तो अस्सी रहेगा, इसके बाद आएगा तो पचासी। तो इस डाटा से कोई लेना देना आपको बनता नहीं है, इधर के डाटा से आपको कोई लेना देना नहीं, ये ग्राफ के लिए है। ये दर्शाता है कि अगर पंचानवे होगा तो इसके सामने से ग्राफ आना चाहिए। ये आपका S one, S two, student one, student two, दस छात्र का दिया गया, सबका एवरेज निकालना है। उम्मीद है निकाल लेंगे आप ऐड करके। कैसे निकालेंगे, सबको ऐड कीजिए, एक ऐड करेंगे तो आप एक जीरो एक एक पाँच छः आठ छः बारह सात उन्नीस नौ अट्ठाईस चार बत्तीस सात उनचालीस और आठ सैंतालीस, सैंतालीस और दो उनचास, तो उनचास के नौ करेंगे हासिल आ गया चार। अब चार में इसको जब आप ऐड करेंगे तो चार और नौ तेरह, तेरह और जीरो तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस आठ उनतीस और नौ अड़तीस और नौ सैंतालीस, सैंतालीस और नौ छप्पन, छप्पन आठ चौवन, सॉरी छप्पन आठ चौंसठ और आठ बहत्तर और नौ इक्यासी, यानी कि इक्यासी के एक हो गया और हासिल आ गया आपको आठ, और आठ में ये कि ये ऐड करेंगे तो आठ एक हो गया नौ, तो नौ सौ उन्नीस और छात्र है आपके पास दस, तो दस से कर लेंगे डिवाइड, हो गया बात खत्म, इक्यानवे दशमलव नौ, इसका आंसर हो गया एक। कोई दिक्कत नहीं, क्लियर है, समझ में आ जाता है। बढ़े अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न जो पांच नंबर प्रश्न आएगा इसी निर्देश पर आधारित आएगा। तो अगला जो प्रश्न आपको दिया गया है क्या लिखा गया है, एस थ्री तथा एस फाइव द्वारा अंकों का प्राप्त औसत एस नाइन द्वारा प्राप्त अंकों से कितना परसेंट कम है? एस थ्री तथा एस फाइव द्वारा जो प्राप्त अंकों का औसत होगा एस नाइन द्वारा प्राप्त अंकों के औसत से कितना कम है? यानी कि लिखने का स्टाइल आपको यहाँ पे होना चाहिए एस थ्री एस थ्री और एस फाइव, एस थ्री और एस फाइव के अंकों के औसत, औसत मतलब दोनों को ऐड करके दो से डिवाइड, उसके बाद एस नाइन ये लिखना है। डाटा देकर आप लिख लेंगे। अगर डाटा को आप देखते हैं तो एस थ्री और एस फाइव को ऐड कीजिए तो यहाँ पे आपको एस थ्री है सेवन एट्टी सेवन और एस फाइव है नाइन्टी नाइन, इसमें ऐड करेंगे तो एक सौ छियासी देगा आपको, और एक सौ छियासी में आपको डिवाइड करना पड़ेगा यहाँ पे दो से। यहाँ पे देखेंगे तो आपको कितना देगा एक सौ छियासी, तो एक सौ छियासी डिवाइड में आ जाएगा दो और कॉमा एस नाइन का अगर मतलब देखेंगे तो एस नाइन का मतलब कितना है यहाँ पे, एस नाइन का मतलब वहां पे हंड्रेड दिया गया है, तो आप यहाँ पे एस नाइन का मतलब लिखेंगे हंड्रेड। इसको जब डिवाइड करेंगे आप तो दो नम अठारह, दो तिहाई छः और ये हो गया एक सौ। पूछा क्या गया है कि दोनों का जो औसत होगा वह कितना कम है एस नाइन से। एस नाइन एक सौ है और यह तिरानवे है, इसका मतलब यह सात कम है। अब एक सौ से जो अंक जितना कम रहता है वह उतना ही परसेंट कहलाता है। एक सौ से तिरानवे सात कम है, यानी कि सात परसेंट कम है, ऑप्शन एक करेक्ट। कोई दिक्कत नहीं, उम्मीद है बात क्लियर होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और छठा प्रश्न भी जो है इसी से रिलेटेड है। पर क्या लिखा गया है, एस फाइव द्वारा प्राप्त अंक छात्रों के औसत अंक से कितना प्रतिशत अधिक है, दशमलव के दो अंक तक आपको सही निकालना है। ये छात्र है और इसका एवरेज आपने पीछे निकाले इक्यानवे दशमलव नौ आया है और एस फाइव का जो मान है वह नाइन्टी नाइन है, यानी कि ये जो एस फाइव है इसे कितना अधिक है। तो अगर सीधा सीधा अधिक की बात करें तो हम क्या करते हैं, इक्यानवे दशमलव नौ, निन्यानवे में से हम घटा देंगे कितना, इक्यानवे दशमलव नौ, और घटाएंगे तो यह आपको देगा सेवन पॉइंट वन। अब घटा के चाहे तो देख सकते हैं, 99.0 कीजिए और इसमें से घटाइए 919, ये घटाएंगे इतना, दस में से नौ गया एक और बचे आठ में से गया सात, और यहाँ ये कैंसिल सेवन पॉइंट वन आ गया। ये सेवन पॉइंट अधिक है तो सेवन पॉइंट अधिक है तो परसेंट में पूछा गया है कि कितना अधिक है, तो परसेंट में पूछा गया है तो सेवन पॉइंट वन अधिक है तो किससे अधिक है, तो अधिक है इक्यानवे दशमलव नौ से, तो इक्यानवे दशमलव नौ से डिवाइड करेंगे। परसेंट में चाहिए तो आप क्या कर लेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई। अब आपको ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाते हुए ये पॉइंट से ये पॉइंट खत्म खत्म हो जाएगा तो यहाँ पे इकहत्तर बचा, और बटा में यहाँ पे नौ सौ उन्नीस बचा और गुने एक सौ। आपको दशमलव के मान तक बैठाना है और दशमलव में सात है, बाईस है, सत्रह है, बारह है, काफी डिफरेंट डिफरेंट आपके पास ऑप्शन है, तो आप इसको अप्रोक्स निकाल लीजिए खुद से, कैलकुलेशन ज्यादा करने का कोई जरूरत नहीं है। इकहत्तर है, इसको मान के चलिए आप कि इकहत्तर नहीं हो के यह डियर कितना है, सत्तर है। यह नौ सौ उन्नीस नहीं हो कि यह कितना है, तो नौ सौ है। अब यहाँ देखेंगे तो आप जीरो से जीरो काट लेंगे, सत्तर में डिवाइड करेंगे नौ से तो नौ सत्ते तिरसठ, सात दशमलव कुछ कुछ आना चाहिए और थोड़ा सा इसी के आसपास होता है, यानी कि ऑप्शन एक करेक्ट हो जाएगा। तो ऐसे आप कर लेंगे इसका हल। अब जरूरी नहीं है कि हमको मल्टीप्लाई डिवाइड करेक्ट यहाँ पे करना पड़ेगा, ऑप्शन डिफरेंट डिफरेंट है तो आप अप्रोक्स लगा के भी कर सकते हैं और आंसर आपके सामने रहेगा। तो ऑप्शन एक करेक्ट है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्या लिखा गया है, ए बी से 20 परसेंट अधिक है जो सी से 25 परसेंट कम है। ए तथा सी के बारे में निम्न में से कौन सा बात सत्य है? यहाँ पे तीन चीज का चर्चा किया गया है, ए का, बी का और सी का। कंडीशन को पहले पढ़िए। ए जो होगा वह बी से 20 परसेंट अधिक है, मतलब ए निर्भर है बी पर, जो कि जैसी ही बात करेगा तो यह बी के बारे में बात कर रहा है, क्योंकि ए निर्भर है बी पे तो बी किस पर निर्भर होगा, सी पे निर्भर है। तो जो सी से 25 परसेंट कम है, यानी कि बी निर्भर है सी पे और ए निर्भर है बी पे, यानी कि यहाँ पे जो आपको मानना पड़ेगा वह सी को मान लीजिए, सी का मान यदि 100 मानते हैं तो बी का मान हो जाएगा 25 परसेंट कम, यानी कि 75, ये 75 आ गया। लेकिन ए जो है 20 परसेंट इससे अधिक है, तो 75 का 20 परसेंट होता है दियर 15, 75 का 10 परसेंट निकालेंगे तो 7.5 आएगा और इसका दोगुना कर देंगे तो 15 आएगा, यानी कि इससे 15 अधिक करेंगे तो यह 90 आ जाएगा। अब ऐसा नहीं सोचेंगे कि 75 का 20 परसेंट अधिक है तो 75 बीस पंचानवे कर देंगे, नहीं, ये 100 का था 25 परसेंट कम इसीलिए 25 घटाए हैं। 100 का होगा तो सेम जोड़ेंगे सेम घटाएंगे, 100 का नहीं रहेगा तो निकाल के जोड़ना घटाना पड़ता है, ठीक है। ये आ गया इतना। पूछा गया है ए तथा सी के बारे में निम्न में से कौन सा सत्य है, यानी कि ए और सी के बारे में पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा सत्य है। तो पहला ऑप्शन को आप लेकर चले कि ए बराबर जीरो पॉइंट नाइन सी, ए बराबर जीरो पॉइंट नाइन सी, इसको जब आप हल करेंगे तो यहाँ से ए बटा सी कर सकते हैं, ये सी मल्टीप्लाई में धरा के डिवाइड में, और 0.9 है तो इसको आप नाइन बाई टेन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। मतलब ए के मान यदि 9 होगा तो सी का मान 10 आना चाहिए, तो यहाँ पे ए 90 है और सी का मान 100 है, दोनों में से यदि जीरो कॉमन को हम हटा दें तो ए का मान 9 बोल रहा है तो सी का मान 10 बोल रहा है, यानी कि यह ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन एक सही जवाब।
बन जाएगा। इसमें आपको ऑप्शन को वेरीफाई करके देखना पड़ेगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्या लिखा गया है? लिखा गया है डियर आपको, ये लिखा गया है इस प्रश्न में, एक मिश्रण में दूध तथा पानी आयतन में आठ अनुपात तीन के अनुपात में है। यदि तीन लीटर पानी मिलाया जाए तो दूध तथा पानी का जो नया अनुपात होगा वह दो अनुपात एक है, हो जाता है। प्रारंभ में मिश्रण में दूध तथा पानी की मात्रा आपको बताना है। सो इजी प्रश्न, लिखने का स्टाइल आपको ऐसा होना चाहिए। यह मिल्क और वाटर का रेशियो है और शुरुआत का रेशियो एट रेशियो थ्री है, एट रेशियो थ्री है। यदि तीन लीटर पानी मिलाया जाए तो दूध तथा पानी का नया रेशियो आएगा दो अनुपात एक। तो प्रारंभ में मिश्रण तथा पानी की मात्रा आपको बताना है। करना क्या होता है कि जिस चीज को आप मिलाते हैं, पानी को मिला रहे हैं ना, तो जब आप पानी को मिला रहे हैं तो जिसको मिलाएंगे उसको छोड़ दीजिए, जो बच गया वह समान होना चाहिए। तो यहाँ पे मिल्क बच गया, मिल्क को समान कर देंगे। यहाँ पे आठ है, यहाँ पे दो है, यानी कि यहाँ पे चार से मल्टीप्लाई और यहाँ भी चार से करेंगे तभी जाके यह समान होगा। तो फाइनली समान करने के बाद की बात यदि आप देखेंगे तो ऊपर में कुछ नहीं किए, जैसो का तैसो, नीचे गुणा किए आठ, अनुपात हो जाएगा चार। अब इसको करना क्या है, रेशियो में लिखें तो एक्स लगा लीजिए, ज्यादा बेटर रहेगा। ये एट एक्स तो ये थ्री एक्स, एट एक्स तो ये फोर एक्स। पानी पहले थ्री एक्स था, अब फोर एक्स हो गया। कितना पानी आपने मिलाया रेशियो में? आपने रेशियो में एक्स मिलाया, लेकिन रियली में आप पानी कितना मिला रहे हैं? रियली में आप तीन लीटर मिला रहे हैं, यानी एक्स का मान आ गया आपका तीन लीटर का। तो पूछा गया कि शुरुआत में दोनों कितना था, मिल्क और वाटर। शुरुआत में मिल्क है आठ एक्स, यानी कि आठ गुने तीन बोलेंगे सॉरी ट्वेंटी फोर लीटर। बाद मिल्क कितना है थ्री एक्स, यानी कि थ्री गुने थ्री नाइन लीटर। चौबीस और नौ किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है? तो ऑप्शन आपको एक में दिख रहा है। उम्मीद है बात क्लियर होगा और आप समझ भी गए। और ये सब बातों को अभी आप डायरेक्ट नोट नहीं करिए, आप पहले ध्यान दीजिए पढ़ाई पे। और आपको नोट करने का मर्जी है तो आपको पता है कि इसका पीडीएफ आपको Ravin ki Pathshala ऐप पे आराम से मिल जाता है, आराम से वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, देखिए बना के क्या इसको बनेगा आपसे बनाया जाए।
प्रश्न है आपके सामने, प्रथम सात अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा? तो सबसे पहले आपको प्रथम सात अभाज्य संख्या पता होना चाहिए। तो पहला जो अभाज्य संख्या होता है डियर, वह दो होता है। आप कहिएगा सर पता कैसे करेंगे दो होता है? जब आप बनाते हैं एलसीएम तो अभाज्य संख्या से बनाते हैं, लगाते हैं। तो अभाज्य संख्या स्टार्ट कहाँ से करते हैं? आप दो से लगाना स्टार्ट करते हैं ना, इसलिए याद रखना है कि पहला अभाज्य संख्या दो है, उसके बाद आप लगाते हैं तीन से, उसके बाद पाँच से, उसके बाद सात से, उसके बाद ग्यारह से, उसके बाद तेरह से, एक दो तीन चार पाँच छः और तेरह के बाद आ जाता है डायरेक्ट सत्रह। हो गया, ये सात अभाज्य संख्या हो गया। इस सब का एवरेज निकालना है, इस सबको ऐड कर लीजिए और सबको ऐड करके जोड़ के डिवाइड कीजिए सात से। जब आप ऐड करेंगे तो सत्रह में तेरह तीस आ जाएगा, और तीस और ग्यारह इकतालीस और सात अड़तालीस पाँच तिरपन और तीन छप्पन और दो अंठावन, यानी कि अंठावन में डिवाइड करेंगे सात से, सात अठे छप्पन, बच गया दो, दशमलव दिए तो जीरो देना पड़ेगा, सात दूना चौदह और बच जाएगा छह, सात अठे छप्पन, यानी कि एट पॉइंट टू सिक्स इसके करीब आएगा और डेसिमल में आगे जाएगा तो फाइनली आप ऑप्शन चार ही देंगे, तो ऑप्शन चार करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, टू सिक्स है तो टू नाइन कर सकते हैं अप्रोक्स में। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रॉफिट एंड लॉस से फिर से क्वेश्चन है, क्या लिखा गया है? एक वस्तु 810 रुपए में 10 परसेंट का हानि पर बेचा गया। पहला जो प्रश्न आपको बताया था इसी से रिलेटेड था। यदि 20 परसेंट के हानि हुई है तो विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए? कुछ करना था आपको। 810 में जब आप बेच रहे हैं तो क्या हो रहा है? 10 परसेंट का हानि, तो 100 मान के चलते हैं कॉस्ट प्राइस को 10 कमा देंगे, यानी कि 90 में बेच दिए। लेकिन अगर हम 20 परसेंट के हानि पर बेचते तो क्या होता? तो 20 परसेंट का हानि यानी कि 80 में हमको बेचना चाहिए। जो चाहिए उससे मल्टीप्लाई और जो घटना घट गया उससे डिवाइड। जीरो से जीरो काट के आप नौ नमा इक्यासी काटेंगे और फाइनली जब इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो अस्सी नामा सात सौ बीस कहीं दिख रहा है आप ऑप्शन चार में बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। अब देखिए इस प्रश्न को लिखा गया है कि एक घन की भुजा 15 सेंटीमीटर है, एक घनाभ के आधार का क्षेत्रफल क्या है जिसका आयतन घन के आयतन से 175 सेंटीमीटर कम है तथा जिसकी ऊंचाई 32 सेंटीमीटर है। देखिए इसको आप विदाउट डायग्राम भी हम बनाएंगे तो आपको बन जाएगा, समझ में आ जाएगा, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंटों को जिनको बिना डायग्राम के समझ में नहीं आएगा, तो यहाँ पे हम आपकी एग्जाम तो ले नहीं रहे हैं, थोड़ा सा समय लगेगा आपको, हम एकदम डायग्राम बना के परफेक्ट समझाते हैं किस प्रकार के प्रश्न को आप बनाते कैसे हैं। एक घनाभ की भुजा 15 सेंटीमीटर दिया गया, तो आप पहले एक घनाभ बनाएंगे। तो घनाभ का मतलब कि जिसका सभी भुजा आपस में समान हो, जिसका सभी भुजा आपस में क्या समान हो, सॉरी जिसका सभी भुजा आपस में समान हो, जिसका भुजा दिया गया है पंद्रह सेंटीमीटर, सभी का सभी भुजा पंद्रह सेंटीमीटर है, तो इसका जो आयतन होगा, घन का आयतन भुजा के होल क्यूब होता है, यानी कि पंद्रह का होल क्यूब, पंद्रह का होल क्यूब कितना हो जाता है, पंद्रह को पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ पच्चीस और फिर पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आपको आ जाएगा तैतीस सौ पचहत्तर। ये आपका आ गया कितना, तैतीस सौ पचहत्तर सेंटीमीटर क्यूब। लेकिन एक घनाभ भी है, घनाभ में क्या होता है, जो जिसका लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई अलग अलग हो उसको हम बोलते हैं घनाभ। ये आपका घनाभ है, इसमें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई अलग अलग है। और इसका जो आयतन है, यह आयतन दिया गया है कि जो घन का आयतन है उसे 175 सेंटीमीटर क्यूब कम, ये तैंतीस सौ पचहत्तर है और उसे 175 कम हो जाएगा, यानी कि इसका आयतन बत्तीस सौ सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। आपको पता है कि इसका जो आयतन होता है वह एल गुणे बी गुणे एच होता है, ये आपको पता होना चाहिए। और यह आपको बत्तीस सौ यहाँ पे क्यूब होना चाहिए, बत्तीस सौ सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। यहाँ पे बोला गया है कि ऊंचाई इसका बत्तीस सेंटीमीटर दिया गया है, तो ऊंचाई बत्तीस है तो एल गुने बी का मान और गुने एच के जगह पे बत्तीस बराबर बत्तीस सौ सेंटीमीटर क्यूब। आपको पता है ये बत्तीस से कट जाएगा या एक सौ मरतबे, तो यहाँ से एल गुने बी बचा और यहाँ पे डायमेंशन दो ही हैं, तो एल गुने बी बराबर एक सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा ये। और इसके आधार का क्षेत्र, आधार का क्षेत्रफल पूछा गया है ना, तो आधार का क्षेत्रफल लंबाई गुने चौड़ाई होता है, क्योंकि यह आयताकार होता है। तो एल गुने बी आपको मिल गया सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन दो करेक्ट हो गया। बस इतना ही छोटी सी बात करना था। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्या लिखा गया है, एक वस्तु दो क्रमिक बट्टों के बट्टों पंद्रह परसेंट और पच्चीस परसेंट पर इतना में बेची गई, तो उसका एमआरपी बताना है। कुछ करना है आपको, सपोज that उसका एमआरपी एक सौ रुपया है। अब एक सौ रुपया का एमआरपी है, पहला बार यदि पंद्रह परसेंट का हम डिस्काउंट दे रहे हैं तो सौ के वस्तु को हम पचासी में बेच रहे हैं, और उसी वस्तु पर हमको अगर इतना न बिकेगा तो लगले हमको पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट देना है, यानी कि एक सौ के वस्तु को हमको पचहत्तर में बेचना पड़ेगा, और फाइनली जो हम बेचेंगे वो छिहत्तर सौ पचास में बेचेंगे, ये बराबरी में आ जाएगा। अब यहाँ से हल करेंगे, एक्स का मान आ जाएगा। अब हल कीजिए, पच्चीस के पारा में पच्चीस तिहाई पच्चीस चौके, पाँच के पहाड़ा में पाँच से बीस, पाँच से सत्रह, और सत्रह के पारा में काटेंगे सत्रह चौका अड़सठ, बच गया कितना, अड़सठ में आठ, सत्रह पचे पचासी और ये जीरो। और कोई काटेगा क्या?
अब कोई काटेगा सत्रह, सॉरी सत्रह छक्का अड़सठ नहीं, सत्रह चौके अड़सठ, ये चार होगा और तीन से काटेंगे तो ये एक सौ पचास आ जाएगा। अब यहाँ से एक सौ बराबर जो आपको मिलेगा वह एक सौ पचास गुने बीस चौके अस्सी, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है, ऊपर डबल जीरो और बैठेगा, यानी कि फाइनली आपको बारह हजार रुपये आंसर आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं, बन जाएगा, आसान प्रश्न था। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, और नेक्स्ट प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्या लिखा गया है? लिखा गया है एक खोखले घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको दिया गया है 340 सेंटीमीटर स्क्वायर। यदि घनाभ की लंबाई तथा चौड़ाई 10 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर दिया गया है तो घनाभ के अंदर आ सकने वाली सबसे लंबी छड़ निकालना है कि कितने सेंटीमीटर का होगा। घनाभ के अंदर हो या घन के अंदर हो या आयत के अंदर हो या वर्ग के अंदर हो, इसके अंदर जो सबसे बड़ी छड़ रखाएगा ये जो होता है यह इसका विकर्ण होता है, क्योंकि किसी भी फिगर में जो घन घनाभ होता है उसके फिगर में देखेंगे तो सबसे बड़ा जो लंबाई होगा वह विकर्ण का ही होता है। जस्ट लाइक ये बोर्ड को ले लीजिए आप, आप किसी भी फिगर को माप के देखेंगे, मतलब यहाँ पे इसका विकर्ण निकालना पड़ेगा। और घनाभ का जो विकर्ण होता है वह root under L square plus B square plus H square होता है। लेकिन यहाँ पे एल का मान बी का मान दिया गया लेकिन एच का मान नहीं दिया गया है। एच का जो आप मान निकालेंगे वह क्षेत्रफल की सहायता से निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? घनाभ का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, घनाभ का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है उसका जो फॉर्मूला होता है two into L B plus में बी एच प्लस में एच एल, और यह आपको दिया गया है थ्री हंड्रेड फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ से सबका मान आप बैठा लीजिए, एल का मान आपको दस दिया गया है, बी का मान आठ है, बी का मान आपको आठ है और एच का एच लिख देंगे, एच का एच लिखिए और एल का मान आप दस लिखिए, और यह बराबर में आ जाएगा तीन सौ चालीस। ये सबको हल करेंगे तो दस आठ अस्सी, अस्सी दूना हो जाएगा एक सौ साठ, प्लस में आठ और दस अठारह एच, अठारह एच यानी कि छत्तीस एच बराबर हो जाएगा तीन सौ चालीस। और यहाँ से छत्तीस एच बराबर आप देखेंगे तो इसको आप घटा देंगे इधर से कितना हो जाएगा, तीन सौ चालीस में से एक सौ साठ घटाएंगे तो एक सौ अस्सी आएगा। और फाइनली आप इसको ऐसे उड़ा देंगे, छत्तीस पच्चीस एक सौ अस्सी यानी कि एच का मान यहाँ से आ गया आपको पाँच। तो आप डायरेक्ट विकर्ण निकालिए क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम लंबाई निकालना है, तो विकर्ण बराबर रूट अंडर जो होता है एल स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में एच स्क्वायर होता है, यानी कि रूट अंडर एल का स्क्वायर यानी कि दस का स्क्वायर, दस यानी कि एक सौ हो जाएगा ना, तो एक सौ हो गया। बी का स्क्वायर यानी कि आठ का स्क्वायर, आठ आठ चौंसठ आ जाएगा, और प्लस में एच का स्क्वायर यानी कि पाँच का स्क्वायर पच्चीस पच्चीस। सबको आप जब ऐड करेंगे तो चौंसठ और पच्चीस, चौंसठ और पाँच उनासी, उनहत्तर, सॉरी उनहत्तर और बीस, उनहत्तर और बीस हो जाएगा नवासी, यानी कि एक सौ नवासी आ जाएगा यह आपका एक सौ नवासी।
अब एक सौ नवासी आएगा तो किसको आप ऐड करेंगे तो एक सौ नवासी इधर से निकलेगा। ऐड करना नहीं मतलब बाहर निकालेंगे तो बोलेगा सर जी ये तो थोड़ा सा हमको पॉसिबल लग रहा है, तो आप इसमें डिवाइड लगाइए। जब इसको करेंगे आप अभाज्य गुणनखंड तो तीन के पहाड़ा में, तीन के पहाड़ा में कितना लगेगा, तीन छक अठारह, तीन तिहाई नौ, तिरसठ, यानी कि तीन गुने तीन, तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस, तीन तिहाई नौ, नौ दूना अठारह और तीन, तो यहाँ पे तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस और सत्ताईस सत्ते हो जाएगा आपको एक सौ नवासी। इसको गुणनखंड को तोड़ देंगे। गुणनखंड तोड़ने का मतलब हुआ कि डबल तीन के बदला में एक तीन बाहर आ जाएगा और रूट अंडर में तीन गुने सात यानी कि इक्कीस रह जाएगा। फाइनली आप ऑप्शन थ्री दे सकते हैं। उम्मीद है बात क्लियर होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने है। क्या लिखा गया है, एक धनराशि वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज से दस वर्ष में तिगुना हो जाती है, कितने वर्षों में वो अठारह गुना हो जाएगी। सो इजी प्रश्न, इसको आप ऐसे बना सकते हैं। एक धनराशि वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज से दस वर्ष में तीन गुना, दस वर्ष में तीन गुना हो जाता है, तो इसको लिखने का जो तरीका होना चाहिए वह ऐसे होना चाहिए। और कितने वर्षों में इक्यासी गुना हो जाएगा, देखिए दस वर्ष, दस वर्ष बराबर हो गया तीन गुना, तीन गुना हो गया, तो कितने वर्ष में इक्यासी गुना हो जाएगा। तो करना क्या है, इधर ऐड करना है आपको, दस प्लस दस करेंगे और इधर सेम टू सेम मल्टीप्लाई करेंगे, सेम का इधर ऐड और सेम का इधर मल्टीप्लाई, तीन तीन नौ आ गया। फिर इधर आप दस प्लस दस करेंगे और फिर इधर आप तीन गुने तीन गुने तीन करेंगे। यहाँ देखिए तीन से तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस आया है, तीन से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ पे, यहाँ पे ट्रिपल दस होगा और यहाँ पे फोर टाइम आप दस जोड़ेंगे, फोर टाइम दस ऐड कीजिए और यहाँ पे चार बार तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो यह आपको कितना देगा इक्यासी, यानी कि यह आपको इक्यासी गुना आ गया और इधर जब ऐड करेंगे तो यहाँ चालीस साल आ गया। फाइनली आंसर आपका एक हो जाएगा। ऐसे कर सकते हैं। दूसरा तरीका आपको ये है कि तीन का पावर आप कितना करेंगे तो इक्यासी आएगा, तो बोलेंगे तीन का पावर चार किए हैं, तो जब जिसका पावर करेंगे जितना करेंगे पावर चार के हैं तो इसमें चार से कर देंगे मल्टीप्लाई, यानी कि दस चौक चालीस भी आप डायरेक्ट यहाँ से बोल सकते थे। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। सो इजी प्रश्न क्या दिया गया है देखिए, राम तथा रहीम के मासिक आय का अनुपात चार अनुपात तीन है तथा उनकी मासिक व्यय का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि प्रत्येक की मासिक बचत पाँच सौ रुपया है तो राम तथा रहीम की आय आपको निकालना है। सो इजी प्रश्न बनाने का स्टाइल आपको यहाँ पे राम और यहाँ पे रहीम, आर एम लिख दीजिए रहीम हो जाएगा ना, या आर एच आप लिख दीजिए रहीम हो जाएगा, आर एच से रहीम, आर एम से राम।
इसके आय का अनुपात दिया गया है, तो आय का अनुपात दिया गया है कितना, चार अनुपात तीन दिया गया है। और व्यय का भी अनुपात दिया गया है, व्यय का अनुपात आपको दिया गया है थ्री रेशियो टू। और जो बचत का अनुपात है वह बचत कितना है, वह बचत है आपको प्रत्येक का बचत पाँच हजार रुपया, पाँच हजार। अब यहाँ पे देखिए, इसको यदि आप एक्स मान के चलेंगे, यह चार एक्स कमाता है और तीन एक्स कमाता है, यह थ्री एक्स खर्च करता है और यह टू एक्स खर्च करता है, तो यह चार एक्स कमाएगा, तीन एक्स खर्च कर देगा तो एक्स बचा लेगा। यहाँ पे यह बचत एक्स करता है और यहाँ पे यह भी बचत एक्स करता है, दोनों का बचत रेशियो में एक्स है, लेकिन यहाँ पे बचत पाँच हजार है, यानी कि एक्स बराबर आपको हो गया पाँच हजार। करना क्या है, रहीम तथा राम के मासिक आय बताना है। इसका मासिक आय निकालेंगे चार गुणे पाँच यानी कि बीस हजार, तीन गुणे पाँच यानी कि पंद्रह हजार, यानी कि बीस हजार कॉमा पंद्रह हजार आंसर आना चाहिए। तो ऑप्शन आप इसमें देखिए और बताइए कि कौन सा ऑप्शन आपको करेक्ट आएगा, बीस हजार और पंद्रह हजार। तो बीस हजार और पंद्रह हजार आपको जो मिलेंगे वह ऑप्शन चार ही मिलेंगे, यानी कि ऑप्शन चार करेक्ट है। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए इस प्रश्न को लिखा गया है, एक नाव अनुप्रवाह में तीन घंटा में साठ किलोमीटर की यात्रा करता है, जबकि तीन ऊर्ध्व प्रवाह में यह, यहाँ पे तीन गलत लिखा गया है, तीन नहीं लिखा हुआ होना चाहिए था, यहाँ पे ये तीन बाय मिस्टेक्स लिखा गया है। जबकि ऊर्ध्व प्रवाह में यह पांच घंटे में नब्बे किलोमीटर की यात्रा करता है। शांत जल में नाव की गति तथा धारा की गति का अनुपात बताना है। इस प्रकार के प्रश्न को बनाने के लिए आपको जो मानना पड़ता है वह नाव की चाल मानना पड़ता है। तो मान लीजिए कि नाव की चाल अगर एक्स किलोमीटर पर आवर है और धारा की चाल अगर वाई किलोमीटर पर आवर है, तो आपको एक बात पता होना चाहिए, नाव की चाल हमेशा बड़ा होता है धारा की चाल से, यानी कि एक्स ग्रेटर देन वाई होगा। और अनुप्रवाह का मतलब है कि धारा के साथ नाव को चलना, धारा जिस दिशा में बह रही है उसी दिशा में नाव चलेगा, तो अनुप्रवाह का मतलब धारा के साथ। तो अनुप्रवाह में चाल, चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, तो चाल अनुप्रवाह, अनुप्रवाह में जुट जाता है, यानी कि x प्लस वाई हो जाएगा फर्स्ट कंडीशन से, ये चाल हो गया, चाल जुट गया। तो चाल बराबर होता है दूरी बटा में समय, दूरी 60 किलोमीटर का तय करता है और बटा में समय तीन घंटा, यानी कि 60 भागा तीन डायरेक्ट हम 20 लिख सकते हैं, ये लिख लिया। और ऊर्ध्व प्रवाह में यानी कि धारा के अपोजिट दिशा में, यानी कि घट जाएगा x माइनस वाई, और 90 किलोमीटर पाँच घंटा में 90 डिवाइड पाँच करेंगे तो 18 आएगा, तो ये 18 कर दिए। अब यहाँ से आप फाइनली एक्स और वाई का मान निकाल लीजिए। ये वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, दस में आप पढ़े हैं तो टू एक्स बराबर हो जाएगा अड़तीस, यानी कि एक्स का मान यहाँ पे हो जाएगा उन्नीस। जब यहाँ पे सोचिए एक्स का मान उन्नीस रखिए तो यहाँ पे वाई का मान एक रखना पड़ेगा, तभी जाके यह बीस होगा। तो आपको बताना क्या है, नाव की गति तथा धारा की गति का अनुपात, यानी कि आपको एक्स अनुपात वाई बताना है। एक्स का मान अभी आपको पता चला नौ उन्नीस आ गया और वाई का मान आपको एक आ गया। फाइनली ऑप्शन तीन करेक्ट। सो इजी प्रश्न बन जाना चाहिए। यदि आपसे इस प्रकार के प्रश्न नहीं बनता है तो इसका मतलब है कि आपको कहीं ना कहीं बेसिक में गड़बड़ी है, इसके लिए आपको फाउंडेशन कोर्स करना चाहिए। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्या लिखा गया है, एक मूलधन पर नौ वर्षों के लिए जो साधारण ब्याज है वह मूलधन का तीन बटा पांच है, तो वार्षिक ब्याज की दर बताना है। दर बराबर क्या होता है, दर बराबर एस आई गुने हंड्रेड डिवाइड मूलधन गुने वहां पे समय लिखा गया है तो समय लिखेंगे। कहने का मतलब ये जो दर निकालना है, ये दर का जो फॉर्मूला होता है, दर बराबर होता है, दर को हम रेट भी बोल सकते हैं, यानी कि रेट बराबर एस आई जो होता है उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके डिवाइड आपको पी गुने टी लिखना होता है। यहाँ पे आर है तो यहाँ पे पी टी बच जाएगा। वहां पे एक मूलधन पर नौ वर्षों टाइम आपको दिया गया है, टाइम आपको कितना दिया गया है, नौ दिया गया है। साधारण ब्याज जो है मूलधन का, मूलधन का का जिसको लगा हुआ रहेगा उसको हम नीचे वाला मान लेते हैं तो ज्यादा बेटर रहेगा। यानी कि मूलधन को यदि हम पांच मान के चलेंगे तो P बराबर यदि पांच रहेगा तो साधारण ब्याज जो होता है मूलधन का तीन बटा पांच, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट जो मिलेगा वह मूलधन का पांच है, इसका तीन बटा पांच मिलना चाहिए तभी नहीं कटेगा, तो आ जाएगा ये तीन। अब आप रेट निकाल लीजिए, तो रेट बराबर आप अभी फार्मूला देखिए एस आई गुने हंड्रेड, एस आई आपको तीन मिला है गुने एक सौ करेंगे और पी गुने टी यानी कि आप क्या करेंगे नौ गुने पांच कर देंगे। अब इस सब बात को देखते हुए कटिंग कीजिए, नौ के पहाड़ा में तीन के पारा में तीन तीन नौ कट जाएगा, ये पांच के पारा में बीस कटेगा और ये बीस बटा तीन बचेगा, इसका मतलब छह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट होगा, बन जाएगा। इजी प्रश्न है। चलिए सारे प्रश्न को आप हल कर पाएंगे और यहाँ से आप क्रैश कोर्स कर रहे हैं तो मतलब सेट वाइज प्रयास कर रहे हैं तो अभ्यास कीजिए, एक एक प्रश्न आपसे बनेगा। देखिए टाइम एंड वर्क का ये क्वेश्चन है। ए एक कार्य को आठ दिन में कर सकता है, बी उसी कार्य को इक्कीस दिन में कर सकता है। यदि वे एक साथ तीन दिन कार्य करते हैं तो कार्य का कितना भाग पूरा हुआ। सो इजी प्रश्न कैसे बनेगा, देखिए ए एक कार्य को आठ दिन में करेगा, ए जो कर रहा है वह आठ दिन में कर रहा है और बी कर रहा है आपको इक्कीस दिन में। अब आपको कार्य के बारे में पता नहीं तो करते क्या है, कि सबका एलसीएम ले लेते हैं, यानी कि इक्कीस और आठ का एलसीएम ले लेंगे, एक सौ कितना आ जाएगा? अड़सठ। ये एक सौ अड़सठ काम है। अब एक सौ अड़सठ में जब हम आठ से डिवाइड करेंगे तो इक्कीस आएगा, इससे करेंगे तो ये आठ आएगा। ये होता है, ये इसका क्षमता हो गया इक्कीस और आठ। बोला गया है कि यदि वे एक साथ तीन दिन कार्य करे, यानी कि ए और बी मिलकर यदि एक दिन, तीन दिन तक कार्य करेगा तो कार्य का कितना भाग पूरा हो जाएगा? तो तीन दिन तक ही करेगा तो इक्कीस और आठ उनतीस के हिसाब से करेगा और तीन दिन तक करेगा तो उनतीस या सतासी काम कर लेगा। और कितना भाग पूरा हुआ तो सतासी काम कंप्लीट, और कितना में से? एक सौ अड़सठ में से। उन सताइस बटे एक सौ अड़सठ हो गया। ये कटने वाला लगता है तो आप काट के लिख सकते हैं। यह किस टेबल में कटेगा? तीन के पहाड़ा में उनतीस कटेगा और तीन के पहाड़ा में तीन पचे पंद्रह, तीन चौक अठारह, यानी कि उनतीस बटा छप्पन भाग कार्य पूरा हो गया। ऑप्शन चार कौड़े बन जाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये है, ये जो प्रश्न है सिंप्लीफिकेशन से, इस प्रश्न को हम छोड़ते हैं, आप बनाकर कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। विशेष दिक्कत होगा कमेंट में बता दिया कि आपको अगर आया या नहीं आया, या कोई भी दिक्कत है तो नीचे जो कमेंट एक नंबर आ रहा है आपको दिख रहा है, जो नीचे चल रहा हो उस नंबर पे भी आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, सर प्रॉब्लम है बताते चलिए। तो मैं सारे प्रश्न को लेकर चलूंगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप इसको बना पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। बीसवां प्रश्न आपको लिखा गया है, प्रथम छह प्राकृतिक संख्याओं का औसत जो तीन के गुणज है। तीन के गुणज यानी कि तीन के पहाड़ा में आना चाहिए। तीन के पहाड़ा में आना, तीन का तीन, तीन उन्नीस छह, तीन चार नौ, और ऐसे करते करते प्रथम छह प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा, जो तीन का गुण है, मतलब छह होना चाहिए, पहला दूसरा तीसरा, छठा तक जाएंगे तो अठारह तक आएंगे। और इस सबका आपको बताना है औसत। तो पता है कि अगर सेम अंतर है सब में, तीन तीन का अंतर है, एवरेज निकालने के लिए लास्ट प्लस फर्स्ट डिवाइड करते हैं टू, अठारह और तीन हो जाएगा इक्कीस, यानी कि इक्कीस बट्टा दो बराबर हो जाता है दस दशमलव पाँच। डिफरेंस सेम है, last plus first divide two, बात खत्म। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, इक्कीस में दिया गया है और इक्कीस का कुछ पार्ट इसमें है और कुछ पार्ट इसके आगे लिखा गया है। तो सभी पार्ट को मैं एक जगह कर लेता हूं ताकि आपको समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो कुछ प्रश्न यहाँ पे है, तो इस प्रश्न में हम ऐड कर लेता हूं लिख करके ताकि आपको दिक्कत ना होगा समझने में।
तो लिखा गया है आपको एक रेलगाड़ी 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म।
एक रेलगाड़ी 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म, एक रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म, लंबे प्लेटफॉर्म, लंबे प्लेटफॉर्म को 50 सेकंड में पार करती है, को 50 सेकंड में पार करती है। उसके बाद क्या लिखा गया है? बस करती है। और यहाँ दूसरे।
अब यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। अब टोटल प्रश्न को पढ़िए, आराम से बन जाएगा क्वेश्चन। एक रेलगाड़ी है जो 600 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 50 सेकंड में पार कर जाएगी, लेकिन यह दूसरे 900 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 60 सेकंड में पार कर जाती है। रेलगाड़ी की लंबाई तथा उसकी गति बताना है। अब देखिए रेलगाड़ी सेम है और रेलगाड़ी चल रहा है, तो रेलगाड़ी अगर सेम है तो उसका जो रेलगाड़ी का लंबाई होगा सेम होगा। और किसी भी प्लेटफॉर्म को पास करे तो यह मान के चलिए कि दोनों जगह सेम स्पीड से ही पास करेगा वो, यानी कि यहाँ पे चाल बराबर चाल होना चाहिए। तो चाल बराबर चाल होगा तो चाल बराबर क्या हो जाता है, दूरी बटे में समय। तो यहाँ पे दूरी बटे में समय, दूरी कितना होगा, रेल खुद की, जब रेल किसी भी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करता है तो वह खुद का लंबाई प्लस में प्लेटफॉर्म का लंबाई दोनों मिलाए क्रॉस करता है। यानी कि हम रेलगाड़ी की लंबाई यदि हम टी मान ले और प्लेटफॉर्म जो पहला बार पास किया है वह 600 मीटर का किया है और समय जो लिया है वह 50 सेकेंड का लिया है, बराबर। यहाँ पे दूरी बटा में समय हो गया चाल बराबर, फिर दूरी बटा समय, टी है रेलगाड़ी की लंबाई और क्रॉस करता है 900 मीटर और कितना सेकेंड में, तो 60 सेकेंड में। ये चाल बराबर चाल हो गया, तो चाल बराबर चाल हो गया तो यहाँ से जीरो से जीरो कैंसिल कर लेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई आप जब करेंगे तो यहाँ पे सिक्सटी प्लस में छत्तीस सौ हो जाएगा, ये बराबर में फाइव टी प्लस में पैंतालीस सौ, यानी कि सिक्सटी में से फाइव टी माइनस करेंगे तो टी बराबर आपको यहाँ पे आ जाएगा पैंतालीस सौ में से छत्तीस सौ घटाएंगे तो नौ सौ, यानी कि ट्रेन की लंबाई नौ सौ आया, लेकिन ट्रेन की लंबाई नौ सौ यहाँ भी दिया गया, नौ सौ यहाँ भी है, तो किसी एक ऑप्शन ही होगा। तो हम अभी आंसर नहीं दे सकते हैं जब तक कि हम चाल ना निकालें। तो चाल बराबर दूरी बटा समय, तो दूरी आपको कोई में भी रख सकते हैं ट्रेन की लंबाई। अगर हम इसमें लेकर चलते हैं तो ट्रेन की लंबाई 900 और प्लस में 600 और बटा में 50, यह जो आपका आया यह मीटर पर सेकेंड है, लेकिन आपको किलोमीटर प्रति घंटा में बताना है ना, तो आपको पता है कि अठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं, नौ सौ, छः सौ, पंद्रह सौ बटे में पचास।
और गुने अठारह बटे पाँच। इसको अब कटिंग कुटिंग कर दीजिए। जैसे ही आप काटेंगे तो जीरो से जीरो पाँच के पारा में तीस कर जाएगा और पाँच के पारा में छः, छः को अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ आठ आएगा, यानी कि यही आना चाहिए। तो ऑप्शन बी आपका हो जाएगा करेक्ट। सो इजी प्रश्न बन जाना चाहिए। दिक्कत है तो बेसिक आपको समझ में नहीं आ रहा है, यानी आपने कभी भी फंडामेंटल कोर्स नहीं किया है फाउंडेशन बेसिक। तो आप लोग का डिमांड होगा तो हम फंडामेंटल बेसिक कोर्स भी लेकर आएंगे, जिसमें मैं जल्दी से जल्दी आपको क्लियर करा पाऊंगी ऐप पे, करा पाऊंगी नहीं करा पाऊंगा, ठीक है, सॉरी। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है कि एक लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर तथा आधार की त्रिज्या गया है बारह सेंटीमीटर। शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बताना है। कुछ नहीं करना है, ये शंकु आपको बनाने आता है ऐसे, और ये ऐसे, और ये ऐसे, ये इसका रेडियस हो गया। आधार की त्रिज्या आपको दिया गया है, यानी कि आपको आर बराबर बारह सेंटीमीटर दिया गया है, और यह भी दिया गया है कि इसका जो ऊंचाई होगा वह ऊंचाई कितना दिया गया है, पांच ना, ये पांच दिया गया है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि curved surface area C S A, formula होता है पाई आर एल। अब बोलेगा सर एल क्या होता है, एल जो होता है इसका ये तिर्यक ऊंचाई यानी कि तिरछी ऊंचाई होता है ये। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो है यह 90 डिग्री का कोण यहाँ पे बनाता है, ये 12 है और ये 5 है, तो समकोण त्रिभुज में ये 12 ये 5 होता है, तो पाइथागोरस प्रमेय से 12 5 तो ये हो जाता है आपका 13, यानी कि एल बराबर आ गया आपको 13। अब सी से आप निकाल लीजिए और आंसर में देखिए तो सब जगह पाई का पाई ही लिखा गया है, तो पाई को आप पाई ही रहने दीजिए, आर का मान 12 दीजिए और इसका मान 13 दीजिए। 12 13 को मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ छप्पन पाई आ जाएगा और सेंटीमीटर स्क्वायर तो आप लगा ही लेंगे, आंसर बोलेंगे सर जी 3 करेक्ट है। तो दिक्कत नहीं, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्या लिखा गया है, पाइप पी अकेले एक टंकी को 7 घंटे में भर सकता है, पाइप की उसी टंकी को 13 घंटे में भर सकता है, अगर दोनों मिल जाए तो कितना दिन में भरेगा। कुछ करना नहीं है आपको, बनाने का सबसे आसान नियम, इसके पास तो इसको बनाने के लिए ट्रिक भी है, लेकिन अगर थोड़ा बेसिक से ही चले तो आपको अधिक समझ में आएगा। ये जो पी है ना ये 7 घंटा में भर सकता है और क्यू जो है वह 13 घंटा में भर सकता है। तो 13 और 7 का एलसीएम इक्यानवे यानी कि इक्यानवे लीटर का क्षमता है। डिवाइड जब करेंगे इसको क्षमता निकालने के लिए इक्यानवे में 7 है तो 13 आएगा और यहाँ करेंगे तो 7 आएगा। समय के बारे में बात किया जाए तो जब समय निकालते हैं तो टोटल काम इक्यानवे है और क्षमता दोनों मिलकर करेगा तो 20 से करेगा, इतना घंटा हो जाएगा। लेकिन इसको हम चेंज कैसे करेंगे, तो इक्यानवे में आप डिवाइड करेंगे 20 से, 20 चौके आप 80 लगाएंगे तो घट के कितना आ जाएगा डियर, एक में से 0 गया कि ये एक, यानी कि फाइनली बोलेंगे चार पूर्णांक चार पूर्णांक और ये ग्यारह बटे में आ जाएगा बीस, इतना घंटा। लेकिन हमको चार घंटा मिनट में भी आंसर देना है, तो इसमें आप मल्टीप्लाई कर लीजिए सिक्सटी से, ताकि मल्टीप्लाई करने के बाद आप मिनट में आंसर दे पाएंगे। तो ये चार घंटा और तैंतीस मिनट का लफड़ा बढ़ा, यानी कि ऑप्शन चार करेक्ट बन जाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने चौबीसवां प्रश्न। आप ये बताइए कि जो हम पच्चीस प्रश्न करा रहे हैं वो गलत कर रहे हैं कि हमें बीस प्रश्न ही कराना चाहिए था। तीन संख्याओं के लिए पहली तथा दूसरी संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन है, दूसरी तथा तीसरी का अनुपात ये दिया गया है, तीनों संख्या का योग दिया गया है, दूसरी संख्या आपको बताना है। हमें नहीं लग रहा है कि इसमें आपको कष्ट होगा। पहली दूसरी दिया गया है दो अनुपात तीन और लगले तीसरी और चौथी दिया गया है ना, दूसरी और तीसरी चार अनुपात पांच। तो यहाँ से आप direct first ratio second ratio third निकाल लेते हैं। क्या आपको ये बात पता नहीं है? तो हम शॉर्ट कर दिए, आप बता देंगे, पता नहीं होगा तो और क्लियर चलेंगे। चार दूना आठ, चार तिहाई बारह और पाँच तिहाई पंद्रह, ये सबको ऐड करेंगे, पंद्रह बारह सत्ताईस और आठ पैंतीस होता है और वहां पे एक सौ चालीस है, एक सौ चालीस है, रेशियो के अनुसार से पैंतीस है, डिवाइड करेंगे पैंतीस से। दूसरी संख्या के बारे में पूछा था, ये बारह आता है, पैंतीस के पहाड़ा में चार मरतबे कटेगा, मल्टीप्लाई करके आप बोलेंगे सर अड़तालीस आएगा, बन जाएगा। ये सो इजी प्रश्न। अब लास्ट प्रश्न पे चलिए। लास्ट प्रश्न ये रहा आपके सामने और हमें नहीं लग रहा है ये प्रश्न बनाने में आपको दिक्कत होगा। इसका माध्यिका निकालना है। माध्यिका निकालने के लिए क्या करते हैं, माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले जो दिया गया डाटा होता है उसको हम आरोही क्रम में सजाते हैं, यानी कि बढ़ते क्रम में सजाते हैं। मतलब सबसे छोटा पहले लिखना है तो सबसे छोटा यहाँ पे दो है, उसके बाद तीन है, उसके बाद कहीं चार नजर आ रहा है क्या? चार नजर नहीं आ रहा है, डायरेक्ट पांच आएगा। पांच के बाद कहीं छह नजर आ रहा है, छह के बाद सात भी नजर आ रहा है, सात के बाद आठ भी नजर आ रहा है, उसके बाद नौ भी नजर आ रहा है, ग्यारह भी नजर आएगा और तेरह भी नजर आएगा। कुल मिला के ऊपर गिनती कर लेंगे और नीचे गिनती करके मिला लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, क्या नीचे भी नौ है? तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, माध्यिका निकालना है ना, तो करना कुछ नहीं, जब एन बराबर नौ है, एन बराबर नौ है यानी कि विषम संख्या है, तो ज्यादा दिमाग नहीं लगाते हुए चार इधर से काट दीजिए और चार इधर से काट दीजिए, और जो बीच में बच गया यही माध्यिका कहलाता है, यानी कि ऑप्शन एक करेक्ट। दोस्तों उम्मीद है कि 25 तक का बात आपको बिल्कुल क्लियर होगा, कोई दिक्कत होगा आप बता देंगे। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यह एक रिकॉर्डेड क्लास था, आप लाइव नहीं मानेंगे, अगर आपको लाइव क्लास करना है तो कमेंट कीजिए, लाइव क्लास में भी हम आपके लिए आएंगे और जो भी सवाल आपको पूछना है पूछ सकते हैं। धन्यवाद, शुक्रिया। और वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आपको पता ही है ना कि लाइक सब्सक्राइब और शेयर रुकना नहीं चाहिए, तो फटाफट लाइक कीजिए, आगे शेयर कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। धन्यवाद।